Hello everyone, welcome to recipes by Farida. आज हम बहुत ही यमी एंड डिलीशियस रेसिपी बनाने वाले हैं। आज हम बनाने वाले हैं churros, जो कि बहुत ही आसानी से आप घर पे बना सकते हो। तो आइए उसकी प्रोसेस देख लेते हैं। उसके लिए हमें मेजरमेंट में थोड़ा प्रिसाइज रहना पड़ेगा। मैंने यहाँ पे वन बाउल पानी लिया है, दो tablespoon बटर और दो tablespoon चीनी ऐड कर लेंगे, पिंच ऑफ सॉल्ट ऐड कर लेंगे और इन सारी चीज़ों को गरम कर लेंगे। बहुत ज़्यादा हमें गरम नहीं करना है, बस हमारा बटर मेल्ट हो जाए उतना ही हमें पानी को गरम करना है। ये पानी हमारा गरम हो गया है। अब गैस की फ्लेम को हमें बंद कर देना है और जो बाउल भर के हमने पानी लिया था वही बाउल का मेजरमेंट लेके हमने यहाँ पे मैदा ऐड किया है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम हमने पहले ही बंद कर ली है। सो नीचे ले लेते हैं ताकि हम अच्छे से इसको मिक्स कर पाएँ। इस तरह से हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। मिक्सचर हमारा बहुत ही ज़्यादा गर्म है। अब इसमें हम एक अंडा ऐड कर लेंगे और अगेन अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो इसे बीटर में भी मिक्स कर सकते हो या फिर मिक्सी में भी इसको चला के अच्छे से मिक्स कर सकते हो। यह हमारा मिक्सचर अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसे इस तरह से पाइपिंग बैग में इसको भर लेते हैं। और मैंने यहाँ पे एक थाली में बटर पेपर लगा लिया है। इसमें इस तरह से मैं churros बना रही हूँ। आप चाहे तो आप डायरेक्ट ऑयल में भी churros फ्राई कर सकते हो। मैंने इस तरह से सारे churros बना लिए हैं। तेल हमारा गरम हो गया है। इसमें churros को ऐड करके फ्राई कर लेंगे। गैस की फ्लेम हमें मीडियम ही रखनी है, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे हमें इसे फ्राई नहीं करना है। और गोल्डन ब्राउन होने तक इसको फ्राई कर लेंगे। ये हमारे churros अच्छे से फ्राई हो गए हैं, इसे निकाल लेते हैं। इसे कोट करने के लिए यहाँ पे मैंने पिसी हुई चीनी ले ली है। इसमें सिनेमन पाउडर ऐड करके सिनेमन शुगर रेडी कर लेंगे। मिक्स कर लेंगे और churros को इसमें ऐड करके कोट कर लेंगे।
आप मेरी चैनल पे नए हो और आपने अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये हमारे यमी एंड डिलीशियस churros बन के रेडी हो गए हैं। इसे चॉकलेट सॉस के साथ सर्व कर सकते हैं। आई होप आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आई होगी और पसंद आई है तो लाइक एंड कमेंट ज़रूर से करना। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.